Hi everyone, welcome back to First Investment. My name is shivansh bhasin. आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि कल कौन से स्टॉक्स में हम लोग ट्रेड कर सकते हैं, निफ्टी बैंक निफ्टी का क्या सिनेरियो हो सकता है। वो वीडियो वाली वाली स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोगों के साथ एक मिनट की एक चीज़ शेयर करना चाहूँगा। मैं उसकी एक सेपरेट वीडियो बनाने वाला हूँ, मेरे को टाइम दीजिए, मैं बनाने वाला हूँ, बट ये बहुत सीरियस बात है जो मैं आप लोगों के साथ शेयर करना चाहता हूँ। अ, आप लोग बहुत, अगर आप लोग यूट्यूब वॉच करते हो और स्टॉक मार्केट से रिलेटेड चीज़ें फाइंड करने में आप लोगों को इंटरेस्ट होगा तो आपको पता होगा कि यार, अ, रिसेंटली बहुत सारी ऐसी वीडियोस आ रही हैं जहाँ पर trading स्कैम और बहुत सारे स्कैम के ऊपर ना बातें हो रही हैं। जैसे अभी मैंने कल ही पहली वीडियो देखी थी, फिर मैंने सारी वीडियोस वॉच करी। अ, अनुभव करके कोई है और विजयंत करके बहुत सारे दो तीन लोग हैं जो लोग स्कैम के ऊपर एंड फ्रॉड वो सारी चीज़ों के ऊपर बहुत सारी बातें कर रहे हैं, ठीक है। अ, हो क्या रहा है, मैं अगर आप लोगों को एक क्लियर फैक्ट के साथ बात बताऊं, जो वो लोग फैक्ट्स लेकर आ रहे हैं वो बिल्कुल सही हो सकते हैं, मैं मना नहीं कर रहा। अगर वो लोग फैक्ट्स के सामने कोई चीज़ को प्रेजेंट कर रहे हैं तो एक्चुअल में वो बंदा गिल्टी होगा, ठीक है। बट वो जो पॉइंट ऑफ व्यू दे रहे हैं ना, वो पॉइंट ऑफ व्यू अपना दे रहे हैं। एंड वो लोग ना बेसिकली यहाँ पर क्या है, जो हमारी यूट्यूबर कम्युनिटी है, जो हमारी यूट्यूब की कम्युनिटी है, जो स्टॉक मार्केट की कम्युनिटी है यूट्यूब के अंदर, यस, बहुत लोगों के अंदर ऐसा होता है कि वो एक दूसरे से बात नहीं करना चाहते हैं बिकॉज ऑफ द मनी और ऑफ द फेम. बहुत सारे यूट्यूबर्स ऐसे हैं, मैं नाम नहीं लेना चाहूँगा, ठीक है। बट एक्चुअल में वो लोग कंटेंट प्रोवाइड करवा रहे हैं, वो लोग कंटेंट प्रोवाइड करवा रहे हैं। होता क्या है, अगर हम लोग, जैसे मैं आपको कुछ नॉलेज प्रोवाइड करवा रहा हूँ और मेरे ऊपर कोई वीडियो आती है जिस पर मैं कोई फ्रॉड कर रहा हूँ या कोई चीज़ कर रहा हूँ, सो एक्सप्लेन मुझे करना चाहिए, ना कि सारा का सारा ज्ञान किसी और को देना चाहिए। सो आई होप आपने वो बहुत सारी वीडियोस देखी होंगी। मैं किसी को मना नहीं कर रहा जो अनुभव कर रहे हैं, जो विजयंत, शायद वेंटिस क्राफ्ट और बूमिंग बुल्स, ये दोनों के ऊपर बातें चल रही हैं, जिस तरीके से वो लोग फैक्ट शेयर कर रहे हैं, मैं कह रहा हूँ हाँ वो सच हो सकता है, ठीक है, मैं उन लोगों को गलत नहीं साबित कर रहा, बट मैं कह रहा हूँ कि उसकी वजह से ना जो बहुत सारे स्टॉक मार्केट की कम्युनिटी है यूट्यूब के अंदर, उन पे बैड इफेक्ट पड़ रहा है और वो मैं नहीं चाहता। तो मैं एक वीडियो सेपरेट बनाऊंगा, मैं किसी के ऊपर भी अगेंस्ट नहीं हूँ, मुझे सारे लोग अच्छे लगते हैं। अनुभव जो कर रहा है वो अच्छा कर रहा है, वो अब जिस तरीके से वो फैक्ट्स प्रेजेंट कर रहा है यार, वो तो लॉयर, लॉयर बन सकता है, इस, इससे बढ़िया तो कोई नहीं कर सकता। वो स्टैंड हो रहा है अपनी एक चीज़ के लिए। सो सारी चीज़ें अच्छी हो रही हैं, बट आई थिंक कि मुझे एक वीडियो इसके ऊपर बनानी चाहिए और एक बहुत सीरियस और डेडिकेटेड वीडियो होगी। डोंट वरी, आप मिस नहीं करेंगे, मैं बहुत जल्दी ही उसे बनाऊंगा, ठीक है। अगर आप लोगों ने वो वाली वीडियोस नहीं देखी तो आपको सीधा टाइप करना है trading स्कैम और आपको बहुत सारी वीडियोस दिख जाएंगी। डिसिप्लिन एकेडमी करके भी है एक शायद जिसने बनाई है, ठीक है, तो आप चेक कर सकते हैं।
तो बात करते हैं सबसे पहले कि कल कौन से ऐसे तीन स्टॉक्स हैं जिसपे हम लोग बढ़िया रिटर्न अर्न कर सकते हैं, क्योंकि अगर हम लोग ने मंडे के स्टॉक्स की बात करें तो दीपक फर्टिलाइजर्स बहुत बढ़िया परफॉर्मेंस दी है। इसके अलावा पीवीआर हमारे बाइंग लेवल से ऑलमोस्ट थर्टी रुपीज़ ऊपर गया था, उसके बाद दोबारा नीचे आ गया था। इसके अलावा हमारे एक लास्ट स्टॉक और था जो हमारे बाइंग लेवल तक भी नहीं आया क्योंकि उसने ब्रेकआउट ही नहीं दिया। डोंट वरी, तीन स्टॉक्स मैं आज और लेकर आ रहा हूँ जो मुझे लगता है कि अच्छे रिटर्न दे सकते हैं। सो अगर अभी तक आप लोग हमारे फर्स्ट इन्वेस्टमेंट के TELEGRAM चैनल पे नहीं जुड़े हैं तो जुड़ सकते हैं। वहां पर आप लोगों को एवरी डे लाइव मार्केट के अंदर फ्री ऑफ कॉल्स प्रोवाइड होती है। नीचे डिस्क्रिप्शन के अंदर लिंक है, ज्वाइन होने का कोई पैसा पे करने की जरूरत नहीं है आप लोगों को। अगस्त पे आप फ्री ऑफ कॉस्ट ज्वाइन हो सकते हैं, ठीक है। सो चलते हैं अपने trading सेटअप पे और बात करते हैं कौन से स्टॉक्स बढ़िया परफॉर्म कर रहे हैं, निफ्टी बैंक निफ्टी पे क्या कर सकते हैं और एफआईआई का डाटा क्या सजेस्ट कर रहा है। तो हम लोग अपने trading सेटअप पे आ चुके हैं। सबसे पहला स्टॉक जो मैं प्रेजेंट करने वाला हूं वो है G M M, G M M Pfaudler stock. आप यहां पर क्लियरली देख सकते हैं। सबसे पहले अगर मैं आप लोगों को एक्सप्लेन करना स्टार्ट करूं क्यों रीजन है, क्या रीजन है मैं स्टॉक आप लोगों को रिकमेंड कर रहा हूं। सो आप देख सकते हैं सबसे बॉटम पे आपको सबसे पहले एक सपोर्ट की लाइन, एक हॉरिजॉन्टल लाइन दिख रही होगी जहां पर मल्टीपल बार सपोर्ट ले रहा है। इसके ऊपर एक रेड लाइन है जो कि पहले एक रेजिस्टेंस का एक्ट करता था, जब एक ब्रेकआउट दिया तो वो उसके लिए अब एक सपोर्ट बनना स्टार्ट कर गया। अगेन यही सेम प्रोसेस रिपीट होता है, एक रेजिस्टेंस लाइन होती है, इसका ब्रेकआउट देता है, दोबारा नीचे आता है, एक डबल बॉटम क्रिएट करता है और ऊपर जाना स्टार्ट करता है। ये स्टॉक बहुत अच्छा परफॉर्मेंस दे रहा है, बहुत अच्छे लेवल्स पे है। एक ब्रेकआउट देने के बाद, कंसोलिडेशन होने के बाद दोबारा एक अच्छा ब्रेकआउट देता है। आई थिंक इस स्टॉक पे हम लोग एक बाइंग करके चल सकते हैं। सो मैं आप लोगों को बता देता हूँ करना क्या है। आप लोगों को देख सकते हैं ये अभी एग्जैक्ट अपने रेजिस्टेंस पे एंटर कर चुका है और ऑलरेडी शायद ब्रेकआउट भी दे चुका है। अभी जो इसका करंट प्राइस है दैट इज 4810 रुपीज का, ठीक है, 4810 का इसका करंट प्राइस है। आप लोग इसे 4815 के ऊपर बाय कर सकते हैं। जो मैं टारगेट्स एक्सपेक्ट कर रहा हूं मिनिमम वो 4900 रुपीज के और इसके अलावा 4950, 5000 रुपीज के आसपास तक के मैं टारगेट्स एक्सपेक्ट कर रहा हूं, जो मुझे लगता है ये स्टॉक दिखा सकता है। स्टॉक अपनी वॉच लिस्ट के अंदर ऐड कर सकते हैं। डेफिनेटली मुझे लगता है ये स्टॉक बेटर परफॉर्मेंस दे सकता है। हमारा नेक्स्ट स्टॉक है GAIL limited. GAIL India limited अगर आप देखेंगे तो सबसे पहले आप लोगों को एक चीज़ देखने को मिल रहा होगा कि एक राइजिंग चैनल के अंदर ये स्टॉक काम कर रहा है। बॉटम पे आप एक ट्रेंड लाइन देख सकते हैं जो सारे सपोर्ट्स को कनेक्ट कर रही है। आप टॉप पे ट्रेंड लाइन देख सकते हैं जो सारे रेजिस्टेंस को कनेक्ट कर रही है। अब ये स्टॉक रिकमेंड करने का सबसे बढ़िया रीजन क्या है, आप सबसे पहले एक चीज देखेंगे, आफ्टर अ वेरी शार्प और very continuous fall on a very long day, यहां पर आप देख सकते हैं एक रिवर्सल देखने को मिला। स्टॉक ने आज एक गैप अप ओपनिंग दी और अपने एग्जैक्ट टॉप पे जाके क्लोज करा। दूसरी चीज, इसी लेवल पे एक पैटर्न फॉर्म हुआ है जिसे हम लोग कहते हैं बुलिश साइफर पैटर्न।
ये एक हार्मोनिक पैटर्न होता है, तो यहाँ पर एक बुलिश साइफर पैटर्न बना है और मुझे लगता है ये स्टॉक बढ़िया रिटर्न्स दे सकता है। सो, मुझे अभी करंट प्राइस की अगर मैं बात करूँ तो 142.80 रुपीज़ के अंदर ये स्टॉक काम कर रहा है। One hundred, one forty three point ten के ऊपर अगर ये जाता है तो आप लोग बाय करके चल सकते हैं। मुझे लगता है 145, 147, 148 या और हायर लेवल्स भी ये स्टॉक दिखा सकता है। कल अगर ये अच्छे लेवल्स पे मिलता है तो हम पहले से बाय करेंगे। मैं आप लोगों को TELEGRAM चैनल पे इसका परफेक्टली टारगेट एक्सप्लेन कर दूंगा, ठीक है। इसको अपनी वॉच लिस्ट के अंदर जरूर रख सकते हैं। हमारा लास्ट स्टॉक है ल्यूपिन। ल्यूपिन आप ऑलरेडी, मैं आप लोगों को ऑलरेडी बार बता चुका हूँ एंड इसके अलावा मैंने TELEGRAM पे भी ये स्टॉक सबसे पहले आप लोगों को रिकमेंड करा था बाय करने के लिए। बहुत अच्छा परफॉर्मेंस दे रहा है। आज बहुत टाइम तक एक रेंज बाउंड के अंदर ही रहा, 1120 रुपीज़ के आसपास ही ट्रेड करते रहा और इवेंचुअली लास्ट मिनट के अंदर इसने एक अपसाइड देना स्टार्ट करा और अपने क्रूशियल लेवल पे आया। अगर बात करें क्या ब्रेकआउट दे दिया, अभी तक ब्रेकआउट दे दिया, बट हम लोगों ने लोअर लेवल्स पे बाय करा हुआ है, तो yes we are still holding this particular stock. क्या रीजन है स्टॉक को बाय करने का, मैं एक आखिरी बार आप लोगों को इस वीडियो के थ्रू दोबारा बता देता हूँ। आपको पता है यहाँ पर एक आप देख सकते हैं एक ब्रेकडाउन आया, ये जो थ्री कैंडल ब्रेकडाउन था, इस ब्रेकडाउन ये हुआ कब था, ये हुआ था जुलाई 2017 को, मतलब चार साल पुरानी बात है ये। जब ब्रेकडाउन हुआ था तो लास्ट ही दो महीने पहले ही, इसी साल दो महीने पहले ही इसने एक ब्रेकआउट दिया है। ब्रेकआउट देने के बाद जब एक चार साल के कंसोलिडेशन, एक चार साल के लोअर लेवल के ऊपर अगर ये स्टॉक निकलता है, एक रेजिस्टेंस के ऊपर ये स्टॉक निकलता है, so that resistance become support after giving a retest. क्या करा स्टॉक ने, ऊपर गया, नीचे आया, एग्जैक्ट इस लेवल पर रीटेस्ट दिया, अभी ऊपर जाना स्टार्ट कर रहा है, ठीक है। आज मंडे था, वीकली जो प्रीवियस वीक की जो क्लोजिंग थी, अगर आप देखेंगे क्या हुआ वीक पीछे प्रीवियस वीक की क्लोजिंग में, इसने यहाँ क्लोजिंग दिया। आज के trading सेशन पे गैप अप ओपन हुआ और ऊपर जाके क्लोज करा। I think ये स्टॉक बढ़िया परफॉर्मेंस दे सकता है, मुझे लगता है 1160, 1160, 1200 के आसपास ये स्टॉक इस महीने के अंदर जा सकता है और बढ़िया रिटर्न्स दे सकता है। स्टॉक को अपनी वॉच लिस्ट के अंदर जरूर ऐड कर सकते हैं। मुझे नहीं लगता कि ये ब्रेकआउट ब्रेकडाउन देगा। सो अगर आप इसे पोर्टफोलियो या स्विंग trading के लिए ऐड करना चाहते हैं तो ये बढ़िया रिटर्न्स दे सकता है within a couple of months. Stock अपनी वॉच लिस्ट के अंदर ऐड जरूर कर सकते हैं। बात करते हैं निफ्टी बैंक निफ्टी की और उसके बाद चलते हैं ओपन इंटरेस्ट की तरफ। निफ्टी का चार्ट मैंने आपके सामने ओपन कर दिया। क्लियरली यहाँ पर हमें एक चीज तो पता है यार, ये एक ना डबल बॉटम क्रिएट हुआ है, ये एक डब्ल्यू पैटर्न क्रिएट हुआ है, ये एक ट्रेंड लाइन है जिसका ब्रेकआउट दे चुका है ऑलरेडी। जब ये एक ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट दे चुका है, आज की लास्ट आवर के अंदर इसने क्या करा, एक रीटेस्ट करा एंड दोबारा ऊपर जाने की कोशिश करी। सो अब हम क्या कर सकते हैं, जब तक ना ये वाला जो रेंज है, जो थर्टी, मैं बैंक निफ्टी की बात कर रहा हूँ सॉरी, अभी बैंक निफ्टी का ये जो रेंज है वो है 34,500, जो कि एक क्रूशियल बेस है। अगर हम बात करें तो वो ओपन इंटरेस्ट पे भी एक क्रूशियल सपोर्ट है और एक बेस बना हुआ है जो कि 34,500 रुपीस का लेवल है। तो जब तक वो ब्रेक नहीं होता ना 15 मिनट के टाइम फ्रेम पे, तब तक हमें शॉर्ट तो बिल्कुल भी नहीं करना, ठीक है, वरना हम लोग हायर लेवल्स पे शॉर्ट कर सकते हैं। इसके अलावा हमें बाइंग कब करनी है, मैंने ऑलरेडी आपको बताया था इस लेवल के ऊपर, ये देख रहे हैं स्ट्रॉन्ग फॉल आया था, इस लेवल के ऊपर जब जाएगा तो हमारी बाइंग भी स्टार्ट हो जाएगी। ये लेवल क्या है, 34,840 या 50 रुपीज का लेवल। जब ये ऊपर जाएगा तो हमारा जो नेक्स्ट टारगेट होगा वो नेक्स्ट टारगेट होगा ये लेवल जो कि 35,000, 35,080 रुपीज का, जो मुझे लगता है 200 टू 200 पॉइंट्स तक का है, जो कि इनफ है बैंक निफ्टी में ट्रेड लेने के लिए। सो करना क्या है, अगर ये इसी रेंज के अंदर ट्रेड करता है तो कोई ट्रेड नहीं लेना, अगर ब्रेकआउट देता है तो बाय करना है, ब्रेकडाउन देता है तो शॉर्ट करना है, ठीक है। बट मुझे पूरा लग रहा है कि ब्रेकआउट कल के trading सेशन पे देने की कोशिश करेगा, उसके बाद दोबारा नीचे आ जाएगा, मतलब market sideways to up trend रहेगी, ज्यादा फॉल आने के चांसेस मुझे अभी नहीं लग रहे हैं, बिकॉज मार्केट बॉटम से रिकवर हो रही है, दो बार रिकवर हुई है, अगर दो बार रिकवर हो रही है तो मतलब वहां पर बायर्स अभी बैठे हुए हैं, तो वो मुझे नहीं लगता कि कल के trading सेशन के अंदर निकलने की कोशिश करेंगे। आई होप आप मेरा पॉइंट समझ रहे होंगे, ठीक है। निफ्टी की बात करते हैं। निफ्टी का चार्ट मैंने ओपन कर दिया आप लोगों के लिए। ऑलरेडी मैंने बहुत टाइम पहले आप लोगों को एक बात बताई थी, ये जो ब्लू कलर की लाइन देख रहे हैं ना, इसके ऊपर अगर ब्रेकआउट देता है तो ये जो ब्लैक कलर की लाइन है ये हमारा टारगेट होता है। एग्जैक्ट अपने ब्लू लाइन पे एंटर है, एग्जैक्ट आप देख सकते हैं अपने ब्लू लाइन पे है। सो अगर कल 15 मिनट की एक तमीज वाली बुलिश कैंडल अगर इस लाइन के ऊपर क्लोज होती है जो कि 15,890 रुपीज का लेवल है, तो आप एक बाय करके चल सकते हैं। मुझे लगता है कि 50 टू 60 रुपीज आराम से दे सकता है, जो कि लेवल आ रहा है 15,940, 950 रुपीज का। तो मुझे लगता है वहां तक ये स्टॉक या इंडेक्स जा सकता है, उसके बाद दोबारा एक फॉल आ सकता है, मतलब साइडवेज टू अप ट्रेंड वही एक सिनेरियो रहने वाला है। तो उसके लिए ना कल मैं आप लोगों को फर्स्ट इन्वेस्टमेंट के TELEGRAM चैनल पे एक ऑप्शन स्ट्रैटेजी रिकमेंड करने वाला हूँ। अगर मेरे हिसाब से मार्केट चलती है तो मुझे लगता है वो बढ़िया रिटर्न वो स्ट्रैटेजी आपको प्रोवाइड करवा सकती है, तो please stay tuned for that. बात करते हैं ओपन इंटरेस्ट की और देखते हैं एफ आई आई ने ऑप्शंस पे क्या करा या फ्यूचर्स पे क्या करा। सो, मैंने निफ्टी का ओपन इंटरेस्ट आपके सामने ओपन कर दिया। क्लियरली यहाँ पर हमें जो सबसे बड़ी कैंडल दिख रही है वो ग्रीन कैंडल दिख रही है। ग्रीन कैंडल हमें सिंपल ये बता रही है कि मार्केट एक बेस क्रिएट कर रही है। बेस कहाँ पर क्रिएट कर रही है? 15,800 रुपीस पे। और सेकेंड हाईएस्ट पुट राइटिंग कहाँ पर देखने को मिल रही है? 15,900 रुपीस पे। ठीक है, देखिए 15,800 पे हो रही है एंड 15,900 पे हो रही है। सो, यानी कि अगर 15,900 920 ब्रेक होना थोड़ा सा मुश्किल है। 920 भी नहीं, अगर 900 मान के चल रहे हो तो मैं 940 भी मान के चल रहा हूँ। सो क्या कर सकते हो, अगर 940 के आसपास अगर आता है ना तो शायद एक बार सेलिंग आ सकती है जो कि निफ्टी को 20, 30, 40 पॉइंट्स नीचे लेकर आ सकती है।
वहां पर एक शॉर्ट इनिशिएट हो सकता है सिर्फ थर्टी फोर्टी पॉइंट्स के लिए, अदरवाइज शॉर्ट नहीं करना बिकॉज एक बेस क्रिएट हो रहा है। बट अगर वन आवर टाइम फ्रेम तक भी ये 15,900 के ऊपर क्लोज कर जाएगा तो आई थिंक ये जो बेस 15,800 पे जो इतनी बड़ी कैंडल बनी है ना वो शिफ्ट हो जाएगी 15,900 पे और हायर लेवल्स और ओपन हो जाएंगे। सो, मेरे हिसाब से साइडवेज टू अप ट्रेंड है। Every dip is a very good opportunity to buy in this particular expiry. मैं ये नहीं कह रहा कि अगले मतलब अभी हमें यही कंटिन्यू करना है, ये एक्सपायरी मुझे अभी तक ये दिखा रही है, ठीक है। बात करते हैं एक बार बैंक निफ्टी के वीकली ओपन इंटरेस्ट को। सो वो पर्टिकुलर चीज़ क्या बता रही है, यहाँ पर आप क्लियरली देख सकते हैं कि ये आप लोगों को सबसे बड़ी जो कैंडल दिख रही है वो एक रेड कैंडल दिख रही है जो कि 34,800 रुपीज़ पे आपको शो कर रही है। And second highest call writing दिख रही है 35,000 पे। अभी मैंने आपको क्या बोला, 34,840 का लेवल जो है वो निकलना बहुत ज़्यादा मुश्किल है। अगर वो निकलता है तभी हम लोग 35,000 एक्सपेक्ट कर सकते हैं, 35,050 एक्सपेक्ट कर सकते हैं। सो होगा क्या, अगर 34,040 50 निकलना स्टार्ट करेगा, 34,840 निकलना स्टार्ट करेगा, तो ये वाला जो कॉल राइटर है ना वो अपने पोजीशन को एग्जिट करना स्टार्ट करेगा एंड जो भी सारा बेस होगा वो 35,000 पे शिफ्ट होगा और ज़्यादातर जो मार्केट जो बैंक निफ्टी है वो 35,000 की तरफ बढ़ना स्टार्ट कर देगी। बट अगर कल ये स्टार्टिंग पे ही, मतलब स्टार्टिंग के 15 से 20 मिनट के अंदर ही 34,840 को क्रॉस नहीं कर पाई तो हम लोग मान के चल सकते हैं कि वो शायद क्रॉस ही ना कर पाए, वरना 2 बजे 3 बजे के आसपास ही क्रॉस कर पाएगी। क्यों? अगर स्टार्टिंग में क्रॉस नहीं कर पाएगी ना, जो भी कॉल सेलर हैं वो और ज़्यादा स्टार्ट हो जाएंगे हेवी होना, और उसकी वजह से वो लोग बहुत ज़्यादा पुश करेंगे कि बैंक निफ्टी ऊपर ब्रेकआउट ना दे। बट अगर स्टार्टिंग पे ही दे देगी तो फिर ये लोग काम डाउन हो जाएंगे, इनको लॉसेस शो होना स्टार्ट हो जाएंगे और उसकी वजह से ये लोग एग्जिट भी करना स्टार्ट कर सकते हैं, ठीक है। आई होप आप लोग मेरा पॉइंट समझ गए होंगे। एक बार एफ I R data check कर लेते हैं। तो एफ I R data में कॉल बाइंग हुई है 1.38 लाख एंड पुट बाइंग हुई है 1.9 लाख। तो मेरे हिसाब से सिमिलर है, ज़्यादा कुछ डिफरेंस नहीं है। इसके अलावा उन लोगों ने इंडेक्स फ्यूचर पे 5.9 करोड़ की बाइंग करी है, तो इस हिसाब से मुझे एक चीज़ तो पता चल रही है कि market sideways to up trend ही रहने वाली है, ज़्यादा बुलिश मैं अभी एक्सपेक्ट नहीं कर रहा, ठीक है। आई होप आप मेरा ये वाला पॉइंट समझ गए होंगे, ठीक है। सो uh, मेरे हिसाब से दैट्स इट फॉर टुडे. मुझे लगता है कि इतना ही है जो मैं आप लोगों को आज ट्यूसडे की मार्केट के लिए बताना चाहूँगा। सो, वो वाली वीडियो मैं बहुत कोशिश करूँगा कि मैं आज रिकॉर्ड करने की कोशिश करूँ, क्योंकि आज को पता है कि मैं दिल्ली जाने वाला हूँ एंड बहुत सारा काम होगा तो मैं बहुत ज़्यादा बिजी रहूँगा, बट पूरी कोशिश रहेगी कि मैं ट्यूसडे वेडनेसडे तक वो वीडियो को भी अपलोड कर पाऊँ। अगर आप लोग चाहते हैं कि मैं रियली वो वीडियो बनाऊँ और सारे कम्युनिटी के फेवर में बोलूँ तो please do let me know in a comment section. Thank you guys, bye bye, have a good day.